हेलो दोस्त नमस्ति सस्रीक काल राद रादे गुड मॉर्निंग और मैं दंदर सुभा सभी कुड नमस्का है साथ में चलेंगे आभी ताक फिसाटी पहर रहे हैं जल्द जल्दी खाना खालो लेट हो रहा है खा रहा हूं हमेरे भी तो राखी लाटो ताय बोले कि दूसरा सारी डालों मैं दूसरा सारी डाली तब भी ये फोन चला रहे हैं जाओगे नहीं लिट नहीं हो रहा है मैं चलिये हैं आप है हैं आप आप तो दोस्तों हम घर से निकल चुके हैं और छोटा सा मारकेट है और इसके बाद हम लोग पूर्व के तो दोस्तों हम एन एज पकर लिये हैं और बहुत ही तेज में गारी चल रही है और मेरे साथ भी देखे ये भी भड़ गया है तो दोस्तों फुश्देर में हम लोग मुगेर पहुच जाएंगे तो बहुत अच्छा जगह है देख सकते हैं मुगेर एक एतिहासिक सहर है जो सत्यूग में ही बसाये गया था इसका पुराना नाम मुझे पता नहीं है आप लोग गूगल सर्च करके इस पर कमेंट कीजिएगा और कहा जाता है कि राजा कर्न का जो आपने मावारत में देखे हैंगे यो दादानवीर कर्न उनकी कडाही भी यहां मौझूद है आप लोग देखने के लिए यहां सकते हैं अब लोग कोशिश किये हैं कि इतिहासिक सारे स्तनों को कभर किया जाएं पर देखते हैं कहां तक घुम पाते हैं पूल तक ही रह जाते हैं कि अतिहासिका स्तन तक जाते हैं अब आगे आपको मेडम जेंजर शोबा बताएंगे मुंगेर एक इतियासिक सहर है मुंगेर को बंगाल का अंतिम नवाब मीर कासिम ने बसाया था मुंगेर शहर गंगा नदी के तट पे बसा हुआ है और हम जो जिस पूल पे जा रहे हैं वो उसी गंगा नदी के उपर बना हुआ है मुंगेर शहर को चंद्र गुप्त मौर्यन ने बसाया था ऐसा इतियास में लिखा गया है उस समय इसका गुप्ता नगर के नाम से भी जाना जाता था अगर आप और इसके उपर डीपली स्टडी करेंगे हाँ अगर बना हुआ हुआ है वो तो पहुआ है अगलो वो तर बना हुआ है ते लगा एकी बाम लघ्टेता में जबत एंड़ाख सत्राय को अभार गानीं कि अढ़तो लुक्त लुक्त लगार घृट जो बामना लगार रेज़ता रेज़ता यारव चाल यारा कि भी कि अटविश लगार रेज़ता छी डाब जे लगार सरकार के द्वारा एक जगह कॉपर प्लेट में दिखाया है उन्होंने जो पुराने है आप रखी आप रखी बहुत ही संदार लग रहा है वाव सुपाव दोस्तों बहुत ही आनांदार है मुगेर वाला फूल में आप मोदा गिरी कहा गया है और कुछ समय बाद इसे लोग मगहिर कहते थे जो कालांतर में बदलते बदलते मुगेर हो गया है एक कॉल आगया है विशेस कॉल जिसकी बज़े से हमें वापस घर को जाना पड़ रहा है आगे की यात्रा फिर कभी हम दिखाएंगे हम लोग अब वापस अपने घर की तरफ जा रहे हैं यहां भी बड़ा खुबसूरत द्रिश है और काफी रूड भी अच्छी है चोरा करन भी हो गया साफ सफाई की सभी चीज अच्छी दिख रही है और यह छट पे निकलके घुरदंग मचा रही है हम लोग कहानी आपको अच्छी तरीके से सुरानी पाए एतिहासिक और आदी इंज्वाई करते हुए हम लोग वापस जा रहे हैं कभी कोशिश करेंगे आपको एतिहासिक किले के और भी रह समय घटनाओं को आपके सामने उजागर करेंगे और सामने जो दिख रहा है वो हम मुगेर वाले रूट को छोड़के अब हम नेस्नल हाईवे को पकड़ेंगे जैहिन एन वंदे मातरम करेंगे